Welcome back to our channel guys. हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था कि क्लास मेथड होती क्या है और क्लास मेथड डेकोरेटर का यूज करके आप कैसे क्लास मेथड को डिफाइन कर सकते हैं। आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि क्लास मेथड को
कैसे एज अ कंस्ट्रक्टर यूज कर सकते हो और ये एक्चुअल में होता क्या है।
तो हम आ चुके हैं अपने पाईचार्म में। हमने लास्ट क्लास तक ये सब डिस्कस कर लिया था। अब हम देखते हैं क्लास मेथड को कैसे अल्टरनेटिव कंस्ट्रक्टर के रूप में यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक एम्प्लॉय को हमारी एम्प्लॉय क्लास में और ऐड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम रविश नाम का एक एम्प्लॉय लेते हैं, उसको हमारी एम्प्लॉय क्लास में ऐड करते हैं। तो एम्प्लॉय क्लास का नाम डॉट, हम क्या करते हैं यहाँ पर from underscore string, S T R ले सकते हैं, स्ट्रिंग भी ले सकते हैं, तो आप पूरा नाम भी ले सकते हैं। ये फ्रॉम स्ट्रिंग क्या है ये मैं आपको पूरा अभी डिटेल में लिखकर समझाऊंगा। फिलहाल आप same as it is copy कर सकते हैं या कोट कर सकते हैं। इसमें हम एक स्ट्रिंग पास करते हैं। फॉर एग्जांपल हम लिख लेते हैं कि स्ट्रिंग लविश हाइफन और हाइफन का यूज करके हम जैक्सन और हाइफन और जो भी उसकी अमाउंट हम कुछ देना चाहते हैं तो अमाउंट दे देते हैं। अब हमने ये क्यों लिखा, क्योंकि हम चाहते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट एक स्ट्रिंग ले और उसे हम जब प्रिंट करें तो जैसे हमारे पहले ये एम्प्लॉयज अलग अलग हमें डेटा देते थे कि फर्स्ट नेम में आ जाए, लास्ट नेम में पाटीदार, और जो भी हम सैलरी प्रिंट कर देते थे उसमें सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं उसे सिर्फ एक स्ट्रिंग पास करूं, वो फिर इसे डिवाइड करके या अलग अलग करके फर्स्ट नेम में लविश, सेकंड नेम या लास्ट नेम में जैक्सन, और जो सब जब मैं उसकी लविश की सैलरी मांगू ये प्रिंट करने की कोशिश करूँ तो वो सेवेंटी सिक्स प्रिंट करे। लेकिन ये होगा कैसे, यही तो अल्टरनेटिव कंस्ट्रक्टर है। तो हम इसको डिफाइन करते हैं। यहाँ पर हम एक क्लास मेथड का यूज करते हैं, तो डेकोरेटर, और हम यहाँ पर लिख लेते हैं क्लास मेथड। जो भी हमारा डेकोरेटर है उसका हम यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ क्या करते हैं, क्लास मेथड को लिख लेते हैं। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, आपने लास्ट क्लास में भी देखा था, तो आप यहाँ पर बता सकते हैं, सोच सकते हैं। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक डिफाइन करता हूँ अपने फंक्शन को। उस फंक्शन का नाम है फ्रॉम स्ट्रिंग, जो मैंने आपको अभी बताया था कि मैं इसको लिख कर समझाने वाला हूँ। तो फ्रॉम और हमारा जो भी अंडरस्कोर, हाइफन नहीं, अंडरस्कोर और स्ट्रिंग, ठीक है। इसमें मैं कुछ भी पास नहीं कर रहा हूं, लेकिन देखिए ऑटोमेटिक इसने एक argument class C L S ले लिया। ये ऑटोफिल है, ये जो भी उसको रिक्वायरमेंट होती है ये हमारी आईडी की मदद से ले लेता है। ये ये क्लास मेथड का कमाल है। इसको हम सेकंड जो भी आर्गुमेंट है वो क्या पास करेंगे, एक स्ट्रिंग।
और हम स्ट्रिंग नहीं, हमारे एम्प्लॉय का स्ट्रिंग है ना, तो हम इसको ई एम पी और अंडरस्कोर स्ट्रिंग, इससे समझने में आसानी होगी आपको। अब इसमें हम डिवाइड कैसे करेंगे, तो ये क्वेश्चन है, तो हम इसको डिवाइड करेंगे F name comma L name comma salary में डिवाइड करेंगे। लेकिन कैसे, तो हमारे पास एक ई एम पी नाम का स्ट्रिंग आएगा, कहाँ से आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। एक ई एम पी नाम का स्ट्रिंग आएगा, उसको क्या करेंगे हम, स्प्लिट करेंगे। स्प्लिट का मतलब होता है डिवाइड करना, अलग अलग करना। किससे करेंगे, तो हाइफन से। अब आप देखिए यहाँ पर हम एक लविस नाम का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं। हमारा जो एम्प्लॉय है वो एक ऑब्जेक्ट है, ये ले रहा है एज अ एक स्ट्रिंग इनपुट में। ये स्ट्रिंग कहाँ जाएगा, यहाँ पर ई एम पी स्ट्रिंग में। यहाँ पर क्या होगा, ई एम पी स्ट्रिंग में स्प्लिट, इसे डिवाइड करेगा हाइफन से, मतलब जहां जहां हाइफन लगाए वहां से ये इसको डिवाइड कर देगा। अब जब फर्स्ट में डिवाइड करेगा तो फर्स्ट जो पोजीशन होगी, मतलब जीरो पोजीशन मान लीजिए, तो जीरो पोजीशन में क्या है यहाँ पर एफ नेम, तो एफ नेम में क्या चला जाएगा, लविस। एल नेम की पोजीशन वन है तो वन पर जैक्सन। सैलरी की पोजीशन टू है तो टू पर क्या चला जाएगा, सेवेंटी सिक्स। ऐसे करके ये हाइफन की मदद से डिवाइड हो जाएगा। लेकिन हमें इसे रिटर्न भी तो करवाना है प्रिंट करने के लिए, तो रिटर्न, और रिटर्न हम किससे करेंगे, फर्स्ट आर्गुमेंट से, तो C L S. C L S में हम क्या क्या देंगे इसको, तो हम देंगे F name comma L name comma और उसकी सैलरी, ये हम रिटर्न कर देंगे। लेकिन ये रिटर्न तो हो जाएगा, प्रिंट भी हो जाएगा, लेकिन हमारा फायदा क्या हुआ, इसको चेक भी तो करें। तो हम अभी फिलहाल इसका कुछ काम नहीं है तो इसको कमेंट आउट कर देते हैं लास्ट में। ये हमारा लास्ट प्रोग्राम का बचा हुआ है। हम इस प्रोग्राम को पहले प्रॉपर रन करके देख लेते हैं कि ये रन हो रहा है या कुछ एरर है, तो हम इसको पहले ही सॉर्ट आउट कर लेंगे। फिलहाल हमारे प्रोग्राम में कोई एरर नहीं है, तो हम इसको अब प्रिंट करके भी तो देखिए, इतना कुछ मेहनत किया है तो वो काम में आ रहा है या नहीं। तो मैं हम प्रिंट करते हैं, क्या प्रिंट करते हैं, हमारा जो भी लविस नाम का एम्प्लॉय है उसका फर्स्ट नेम, देखते हैं ये फर्स्ट नेम देता है या नहीं। तो first name run Lavish right, हाँ उसका जो भी एल नेम, एल नेम और L name Jackson right. Third जो हम क्या उसको पास कर रहे हैं सैलरी, तो ये सैलरी रन हो रही है सेवेंटी सिक्स राइट, मतलब हमारा कंस्ट्रक्टर प्रॉपर रन हो रहा है। ये हमने देखा है क्लास मेथड को कैसे अल्टरनेटिव कंस्ट्रक्टर के रूप में यूज कर सकते हैं। ऑब्वियसली ये भी कंस्ट्रक्टर ही है, इसके अंदर हमने इंस्टेंस वेरिएबल को सेट किया है। इससे भी कोई जो हम इसमें कुछ चेंज करते हैं तो जो पूरा प्रोग्राम है ये डिस्टर्ब नहीं होता है, और हमारी जो ये क्लास मेथड है इससे भी बाकी का प्रोग्राम डिस्टर्ब नहीं होगा। लेकिन ये तरीका अच्छा है, जब हमारा प्रोग्राम कुछ बड़ा हो जाता है या हमारा इंस्टेंस वेरिएबल ज्यादा हो जाते हैं तो उस टाइम पे हमें जल्दी एक्सेस करने के लिए, जल्दी डेटा गेट करने के लिए हम अलग से अपना कंस्ट्रक्टर बना सकते हैं। ये बहुत इजी होता है और एग्जीक्यूशन टाइम भी कम कंज्यूम करता है, और प्रोग्रामिंग में टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो
I hope कि आपको अल्टरनेटिव कंस्ट्रक्टर का लेक्चर पूरी तरह से समझ में आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इससे आपका एक भी वीडियो मिस नहीं होगा और आप देख पाएंगे हमारा हर video. Thank you so much for watching.